हेलो एंड नमस्कार दोस्तों स्वागत है सभीका मेरे चैनल सिभी ऐसी दोस्त में मैं आपका सिभी ऐसी दोस्त संजे परवान इस चैनल में आप सभीका स्वागत करता हूं तो यहां पर सिभी ऐसन्स की और से सिभी ऐसी सटीई डिपार्टमेंट जो है स्किल इज्यूड़ुकेशन उनकी और से तीन इंप्टन नोटिप्पлекेशन आया है दो notification है वो webinar के लिए है एक teachers का है एक principal voice principal के लिए है और जो तीसरा notification आया है वो काफी important है students के लिए ताकि जैसे ही हम लोगों ने सुना है कि NEP में coding और machine learning data science जो AI related fields है उसको थोड़ा यहाँ पे ज्यादा महत्वत दिया जा रहा है तो उसके लिए यहाँ पे एक notification आया हुआ है तो यह सी यह सी update के बारे में हम इस वीडियो में discuss करने वाला है तो चलिए वीडियो को start करता है वीडियो start करने से पहले आप अगर चैनल पर पहली बार आया है पहली बार वीडियो देख रहा है तो चैनल को subscribe जरूर करे और bell notification आइकन प्रेस करे ताकि मैं यहाँ आपको weekly updates जैसे ही update आता है यहाँ पर देने की कोशिश करता हूं तो यहाँ पर इसका जो circular का link है वो आपको description में मिल जाएगा वहाँ जाकर कि आप उससे download कर सकते हैं और उसके साथ साथ अगर कोई आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो comment भी कर सकते हैं और description में link दिया है मेरे telegram group का तो उसे भी join कर सकते हैं तो चली start करते हैं तो सबसे पहले इसके बारे में बात करेंगे promotion and development of skill among school students तो यहाँ पर ऐसा हमने देखा था कि NEP 2020 में class 6 onwards जो भी students रहेंगे तो उनके लिए coding का प्रावधन दिया गया है कि coding वो सीखे और इस technology को समझे और coding कैसे होता है उसके बारे 2020 में लिखा था NEP वाले में तो यहाँ पर लिखा है the national education policy 2020 aims to address the many growing development imperatives of our country तो यहाँ जैसे लिखा है कि यह माली यह लिखिये यह लिखते है create a new system that is aligned with the aspirational goals of 21st century education NEP 2020 has led stress on skilling of students तो यहाँ पर skills को improve करने के लिए कुछ से प्रयादन किये जा रहा है तो इस प्रयादन में सबसे पहरा उम्होंने recommend किया है कि by 2025 at least 50% of learners should have exposure to vocational education for which a clear action plan with targets and timelines will be developed तो यहाँ पर यह चीज़ की गई है क्या है इसमें लिखा है कि CBSE committed towards the development of skills in school students and aims to develop good human beings capable of rational thought and action तो यह फिर दिले यहाँ पर यहाँ पर यह सब करने के लिए यह सारी चीज़े यहाँ पर दी गई है तो इसी के लिए CBSE हमेशा प्रयादना करता रहता है और skill education का पूरा जो section है आपको सब्सक्राइब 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 अब तो आगे वीडियो में आपको बताने वाला तो देखें यहाँ पर एने इन्हों ने दिया है अब है जहाँ पर मैं वर्क करता हूं वहाँ अभी 11 का पर्मिशन अभी मिला है तो इसलिए इसमें भी अप्लाइ कर देंगे और हमने 6-8 भी Artificial Intelligence के लिए अप्लाइ किया था उसका अप्रोवल आ गया है तो यहाँ पर आप डाइरेक्ट फॉर्म करके कर सकता है तो सबसे पहला जो यहाँ लिखा आप यहाँ पर देखें क्या होता है कि रियल लाइफ में हम कोई स्वालिशन डूलते है तो उसके लिए कोडिंग काफी इंपोर्टन है हम मोबाइल उसके लिए उसके डेवलपएंड के लिए कोडिंग काफी इंपोर्टन है इवन डिजैनिंग में भी कोडिंग काम आता है तो यह सारी चीज़े समझने के लिए आपको इसको इंट्रोडिश किया जाएगा अप्लिकेशन या तो वेपसाइड या कोई भी डिजैन उसका आइडिया है डेवलप्मेंट का आइडिया है और से कैसे उसको इंप्रूव करें अपडेट वगेरा तो उसके बारे में यहां पर स्टूडेंस को आइडिया इसको आइड वो जिकल फ्लो का मतलब होता है कि अभी जैसे बटन पर युजर करते है तो नेजस्ट टाइम पे क्या होना चाहिए तो उसका फ्लो कैसे रहेगा तो यहां पर यूज्ट फ्लो कहते है ताकि में अभी कम्प्यूट्र साइंस पढ़ाता हूं तो इसमें लॉजिकल का मतलब ह होता है कि next statement पर अब क्या होने वाला है तो उसको कैसे integrate करेंगे कैसे code लिखेंगे तो यहाँ पर बताई जाएगा इसके बारे में पता चलेगा AI डेटा साइंस और उसके बारे में जो भी subject आएंगे या तो ऐसा कुछ सिखना चाहते तो वहाँ पर इनको यह काफी काम में आने दूसरा यहां पर लिखा है फैकल्टी और स्टुडेंट हैंट बोक्स विए इंटल और आई बीम इसके कुछ स्टेडी मटिडियल और जो बुक्स ऑविलेबल है यहां पर बुक्स वाले सक्षन में स्कील एजिकेशन में वैसे बहुत सारी इंटेशन प्रोग्राम भी आता जैसे अटल एफडी प्रोग्राम होता है तो उसके भी लिंक यहां पर सिगेसी देती है और भी कोई ऐसी कंपनी है या बड़े-बड़े इस्टिट्ट है तो उनके जरिये भी यहां पर ट्रेनिंग दी जाती है टीचर्स को इसके लिए भी यहां पर आपको देखने को मिले इसे रहेगा दूसरा सब्जेक्ट है वो है डेटा साइंस यहां लिखा है तो इसलिए डेटा साइंस जरूरी है तो यहां पर भी यह 12 आवर्स का डूरेशन है है class 8 and as a skill subject in class 910 तो 1 910 के लिए यहां पर दिया जाएगा तो यह जो कोर्स है यहां पर Uniformity in the marks distribution of all skills subjects, it has decided that with effective session 21-22 for class 11, the marks distribution of all skills subjects being offered by the board at senior secondary level shall be 60 marks of theory, including 10 marks of employment skills and 40 marks of practicals and projects. तो अभी तक तो 50-50 था यहां ओके यह क्लास 11 का है, तो 11 का हमारे पास थाने तो उसके बारे में दिखा रही था, कि यहां पर क्लास 12, 2020 में there is no change in the marks distribution, तो जैसे है वैसा रहेगा, लेकिन 21-22 जो है उसमें यह चेंज हो जाएगा 60-40 यहां होने वाला है, आगे यहां लिखा है अप्लिकेशन स्कील्स आप यहां पर देख सकते हैं, तो यह जो लिंक है इसके ओपर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं, पहला लिंक है 6-8 कोडिंग के लिए है, दूसरा लिंक है वो डेटा साइंस के लिए है 9-10 और तिसरा लिंक है वो है यहां पर 9-12 के लिए, तो इ दूसरा यहां पर जो है वह यहां पर ट्रेनिंग का सर्क्यूलर है और प्रिंसिपल्व वाइस प्रिंसिपल्स और एइंटिग्रेटेड्ड मल्टी डिसिप्लिनरी पैड़ागोजी तो यहां पर दिए आठ नौ छे साथ ऑगस्ट ग्यारा ऑगस्ट दस ऐसे तो इस दिन पर ह होगा यह तो आप अगर यहां पर अप्लाइग करना चाहते तो कर सकते इसका विल्क भी आपको प्रोइड कर दूंगा तो यह पर कोई फिस्क्रीड नहीं है पार्टिसिपन्स ज्वाइन वाया लैप्टप लैप्टोप से आपको जौइन करना पड़ेगा यह यहां लिखी कुछ जानना चाहते तो इसका वेबिनार यहां पर होगा यह जून 2021 को तो यहां पर लिंक दिया है वहां जाकर कि आप यहां पर भी अप्लाइब कर सकते हैं तो आसा रखता हूं कि जो जानकारी मेना आपको दी है वह अच्छी लगी होगी और एक जानकारी जो भी है वह सब्सक्राइब करने के लिए इसके लिए यहां पर प्रोजेक्ट करने के लिए यहां पर दिया जाता हूं कि मैंने जो जानकारी दी है आपको अच्छी लगी होगी अगर अप्लाइ करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में पड़ा है लिंक जाईए उपन करिए और अप्लाइ कर दीजिए और कोई आपके डाउट से क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं इसके साथ वीडियो को लाइक करिए शेर करिए अपने कलिस्ट के साथ और वीडियो आप रेगुरली देखते हैं तो कमेंट भी करिए आपको मेरे वीडियो कैसे लगते उसके बारे में अपना फिल्बेक जरू दीजिए ताकि उससे मुझे इंप्रूमेंट करने में पता चलेगा तो अगर को इंप्रूमेंट आप चाहते हैं जैसे कि मेरा जो बोल झाल